ठंड बहुत है। पारा लगातार लुढ़कता जा रहा है। ऐसे में आपको सावधानी बरतने की आवश्यकता है। कुछ खास खास बिंदुओं पर आज का हमारा ध्यानाकर्षण होगा। गलन हो रही है। आज ठंड इतनी थी कि भगवान भास्कर के दर्शन नहीं हुए। आप सभी ने भी इस ठंड का अनुभव किया होगा। विशेष रूप से इस ठंड में बच्चों और बुजुर्गों को बचाने की आवश्यकता है। माताजी बीमार हैं और इसलिए हम सभी लोग इस पर, इस समय घर पर लगातार बने हुए हैं और परिवार के सभी सदस्य उनकी सेवा में लगे हैं। ठंड में अपने बच्चों को ऐसी ठंड में यदि विद्यालय वाले विद्यालय खोलते हैं तो भी आप बच्चों को न भेजें और उनके जो विद्यालय के प्रबंधक हैं, प्रिंसिपल हैं, उनसे अनुरोध करें कि वह विद्यालय बंद कर दें। मैंने देखा खिड़कियाँ खुली हुई हैं, बच्चों को भेजा जा रहा है। बच्चे ठंड में इस समय तो माँ के साथ रजाई में बच्चे दुबके रहें, पापा के साथ रहें, परिवार के सदस्यों के साथ रहें। और अंगीठी यदि आप जलाएं तो ध्यान रहे कि किसी बंद कमरे में अंगीठी न रहे, उसके धुएं से जो कार्बन उत्सर्जन होगा वह जानलेवा हो सकता है। हार्ट अटैक की भी घटनाएं इस ठंड में बढ़ेंगी, जिससे इनकार नहीं किया जा सकता। सर्कुलेशन ठीक से नहीं हो पाता, इसलिए हार्ट अटैक होगा। जो दमा के मरीज हैं, सांस के मरीज हैं, उनको भी परेशानी होगी। कान हमेशा बंद रखें, गर्म कपड़े पहनें। और अगर अभावग्रस्त लोग हैं, चाहे सब कुछ संपन्नता है, तो भी गांव में पुआल का प्रयोग किया जा सकता है। जैसे हमने पहल डाला है, पुआल नीचे बिछा करके और उसको उसके ऊपर फिर कोई दरी है, टाट की पट्टी है, बोरा है, जैसी भी स्थिति हो मैं नहीं कह सकता। और पुआल को उसमें भी जो टाट की पट्टी है, जो बोरे हैं उसमें भी भर करके उसका लेवा बनाया जा सकता है। लेवा कहने में अटपटा लगता है, लेकिन लेवा किसानों के घर होता था और जो परित्यक्त कपड़े थे उसमें डाल करके सिल दिया जाता था। और सिलने के बाद वह एक बिछावन तैयार हो जाता था। उसका अच्छा रूप सुजनी होता है। अब सुजनी कम जगह मिल रहा है, तो यह वीडियो आज का करने का, मैंने कई ऐसे लोगों को देखा है जैसे मोटरसाइकिल से गए। अब यह है कि नए बच्चे हैं, फैशन में वह चले जाएंगे, कान नहीं ढके हैं, कोई टोपी लगा लिए हैं तो भी कान खुला हुआ है और हाथ <coughs> में दस्ताने नहीं हैं, मोटरसाइकिल चलाए जा रहे हैं। आपको नहीं पता कि हार्ट अटैक तुरंत हो सकता है, किसी भी समय हृदय हृदय गति रुक सकती है और आदमी दिवंगत हो सकता है। तो यह मुझे कहना था और एहतियात के तौर पर आपको हिदायत भी देनी थी। देखते हैं ना, देखिए किस तरह से ठंड है, चारों तरफ आप देख रहे हैं, पक्षियों का कलरव सुनाई दे रहा है और आ, सभी पक्षियों को भी मरते हुए देख सकते हैं, कहीं ना कहीं ठंड में गिर जाएंगी और ब्रेन हेमरेज हो जाएगा, आदमी को ब्रेन हेमरेज होगा, पशु और पक्षियों को होगा, गाय और भैंस को होगा। अब ऐसे में छुट्टा पशु भी हैं वैसे ही हैं, ठंड में मर रहे हैं, लगातार मर रहे हैं, कोई असर नहीं है। अब प्रदेश सरकार का निर्णय है, लोग भी गंदे हैं, दूध पी करके उनको फिर उन्हें छोड़ देंगे। मैं एक तरफ नहीं कह सकता, लेकिन प्रदेश सरकार का भी तुगलकी फरमान, जैसे बाबा ने जो कह दिया वही सही है, आगे पीछे नहीं देखना है कि होगा क्या। और यद्यपि शराब पर टैक्स लगा करके इनके गोवंश को बचाने का प्रयत्न लगातार किया जा रहा है। जब आप अंग्रेजी शराब लेना होगा तो पहले आप गोवंश पालन के क्षेत्र में जो उसका है हेड है, उसमें आप पैसा जमा करेंगे तभी आप शराब निकालेंगे। तो मुझे लग रहा है कि बीस रुपये से अधिक होगा एक बाटल पर, वह गोवंश बचाओ इस अभियान में जाता है। विषयांतर न होते हुए मैं कहना चाहूँगा कि कुछ व्यायाम होता रहे। मैं साइकिल चला के आया हूँ अपने बगल में, तो यहाँ वीडियो कर रहा हूँ और प्रयास करूँगा नेट की उपलब्धता रहेगी तो आप तक यह पहुँच जाए। आज के दिन मुझे यही कहना था, अदरक का प्रयोग करना है और गर्म चीज़ें खानी हैं और ठंडी चीज़ों का प्रयोग कम करना है। इसमें टमाटर का सूप, पालक का सूप, यह सब कारगर हो सकता है। कुछ गर्म मसाले लेने की ज़रूरत है और ठंडी चीज़ों से परहेज, पानी गुनगुना करके हमें सेवन करना चाहिए। इसमें अदरक और अजवाइन यह कारगर सिद्ध होगा। पहले पत्र जाते थे तो लिखा जाता था, यद्यपि अब हमारे जो दर्शक हैं, सम्मानित श्रोता और दर्शक, वह नए ज़माने के हैं। पुराने ज़माने में जब अंतर्देशीय लिफाफा यह जाता था तो लिखा जाता था, देखिए पक्ष, जब मैं जहाँ रहता हूँ पक्षियों की चहचहाट सुनाई देती है, पर्यावरण का ध्यान रखता हूँ। देखिए एक यह है चिड़िया, अगर रुक जाती है तो आप इसको देखेंगे। देखिए उस लकड़ी पर बैठी हुई हैं और बैठ कर के चेचा हैं, चेचा पेपा कई नामों से इन्हें बुलाया जाता है। बड़े सीधे साधे होते हैं लोग। तो <clears throat> गर्म पानी का प्रयोग करें, अजवाइन इसमें बहुत कारगर सिद्ध होता है। हल्दी का प्रयोग ज़रूर करें। रात को यदि आपको दूध मिल जाए, गाय का दूध मिले तो अति उत्तम। भैंस का दूध यदि दमा की शिकायत है और सांस की बीमारी है तो भैंस का दूध कदापि न दें और उस पर जो मलाई है उसे उतार कर देना चाहिए। हल्दी एक तरह से आपके जीवन के लिए रामबाण है। बड़ा महत्व है उसका, कैंसर रोधी भी है और आपके हार्ट को मजबूती प्रदान करेगी। लहसुन प्याज का प्रयोग ज़रूर करें। प्याज तो बहुत महंगा है, सही बात है, हमारे घर भी नहीं आ रहा है प्याज। मुझे लग रहा है कि बहुत दिन प्याज खाए हुए, पिताजी माताजी लोग नहीं खाते हैं प्याज लहसुन, लेकिन मैं उसको औषधि के रूप में लेता हूँ और घर में और सदस्य खाते पीते हैं। तो लहसुन कोलेस्ट्रॉल नहीं बनने देगा, बैगन कोलेस्ट्रॉल को रोकेगा। इन सब सब्जियों का प्रयोग, आपको लगेगा कि ये सब कौन सा ज्ञान बांट रहे हैं। <laughs> लोगों को अटपटा भी लगेगा, कुछ लोग उल्टा सीधा टिप्पणी भी करेंगे, लेकिन मोटा मोटा जो मेरे जहन में जो बातें आई हैं, जिसे मैंने समझा है, जिसे जाना है, उसके आधार पर यह निवेदन आप सभी तक ज्ञापित कर रहा हूँ। विनम्र भाव से ब्रजभूषण दुबे का सादर नमस्कार। माताजी की बीमारी की वजह से इस समय घर पर हूँ, लगातार घर पर ही बना रहूँगा। नमस्कार।